Hello guys welcome back to our new video तो आज लीज़ा को हो गए हैं पूरे तेरह दिन थर्टीन डेज़ आज है आज है थर्टी फ़र्स्ट दिसंबर आज साल का आखिरी दिन है। और इसकी मीटिंग कल हो गई थी जब इसको बारह दिन थे। अब देखो, मैं बोल रहा था कि इसकी हम नाइन्थ और इलेवेंथ डे में कराएँगे, पर because कुछ रीजंस की वजह से हम इसकी मीटिंग करा नहीं पाए। हम नाइन्थ को तो कुछ काम आ गया था इलेवेंथ को तो प्रॉब्लम ये हो गई थी कि जिस डॉग से हम मीटिंग कर रहे थे ना लास्ट टाइम इसकी, वो डॉग तो था बहुत अच्छा, पर वो डॉग ना इतना ओवरवेट हो गया कि वो चढ़ नहीं पाया इस बार, बिल्कुल नहीं चढ़ पाया। और डॉक्टर भी इवन बैठे हुए थे वहाँ पर, वो मेट हो ही नहीं पाए। तो हमने ज़बरदस्ती नहीं करी, इन्होंने तो इसको वापस ले आए हम।
तो देखो गाइज़ ये वो डॉग है, बहुत अच्छा डॉग था ये, बहुत अच्छी क्वालिटी का था। और ये हमारी लीज़ा, मैं लीज़ा को ओवरवेट बोलता हूँ, और लीज़ा देखो कितनी कमज़ोर लग रही है इसके सामने, पतली सी। और ये इसका मुँह, उसका मुँह देखो ज़रा कितना बड़ा लीज़ा के सामने। तो ये था वो डॉग गोल्डन कलर का। तो कर ही नहीं पाई मीटिंग है भाई, ये पता नहीं क्या ओवरवेट डॉग हो गया था। इवन डॉक्टर्स भी बैठे हुए थे वहाँ पर, मैं भी आपको दिखाता हूँ एक थोड़ा हल्का सा वीडियो था जहाँ पर डॉक्टर भी बोल रहे थे, पर ये हो ही नहीं रही थी मीटिंग इनकी। तो हमने पहले इनको इस तरीके से घुलने मिलने दिया, ऐसे नहीं कि एकदम बाँध के रख दिया और फिर एकदम मीटिंग करा दी ज़बरदस्ती ये वो। हमने बिल्कुल ऐसे लीज़ा को ऐसे छोड़ा खुला, और लीज़ा इसके साथ काफ़ी कंफर्टेबल, लीज़ा तो सबके साथ खेलने लग जाती है। तो <laughs> ये देखो ये डॉग के साथ कैसे कर रही है, तो ये डॉग के साथ भी खेलने लग गई थी। तो हमारी लीज़ा बहुत ज़्यादा फ्रेंडली है, बहुत क्यूट सी है। तो देखो ऐसे बैठे हुए थे ये लोग, आराम से चल मार रहे थे। और ये वाली उस दिन की वीडियो जब हम देख कर आए थे, मतलब पापा ने बनाई थी वीडियो जिस दिन हम डॉग को देखने गए थे फिर से कि मतलब अवेलेबल है कि नहीं उनके वहाँ। तो ये उस दिन की वीडियो है। देखो डॉग कितनी अच्छी क्वालिटी का है, पर अफसोस इसे हो नहीं पाई मीटिंग। कोई नहीं, हमने जिस डॉग से मीटिंग कराई है अभी, मैं उसकी भी वीडियो मतलब फ़ोटो दिखाता हूँ आपको। तो गाइज़ वो तो हुआ नहीं उस डॉग से मीट क्योंकि ओवरवेट था। तो हम फिर इस वाले डॉग के पास आए, इस कैनल पे थे उन ब्रीडर्स के पास कुछ डॉग्स, तो जर्मन शेफर्ड भी थे और और भी थे बाद में बुली वगैरह थे कुछ। मैं तो एक्चुअली गया नहीं, मेरे को तो, मैं तो खुश हो जाता इन सब डॉग्स को देखकर। मैं एक वीडियो बनाता इनफैक्ट। तो ये है मेल, देखो ये दिख रहा है Labrador, ये है सुंदर सा ब्लैक मेल, ये बिल्कुल जेड ब्लैक मेल है। और बाकी ये कुछ और डॉग्स हैं, मेरे को ध्यान नहीं आ रहा, पता नहीं कौन से डॉग्स हैं। अभी मैं अगर मेरे को मौका मिला तो मैं जाऊंगा परसों मीटिंग के लिए। तो ये है वो डॉग, क्यूट सा, ये वैसा तो नहीं है पर अच्छा है।
फिर हमने कल किसी और डॉग से इसकी मीटिंग कराई, प्लीज़ इधर। तो किसी और डॉग से इसकी मीटिंग कराई हमने, तो कल मीटिंग हो गई थी। अब एक मीटिंग हम इसकी कल कराएंगे, क्योंकि हम दो मीटिंग कराएंगे इसकी। होती है तो ठीक है, कंफर्म नहीं होती तो <laughs> क्या बोलें, हम कोई वो ज़बरदस्ती नहीं करेंगे, है ना। और रही बात के कुछ चीज़ों की देखने की, वो है कि आ, अब इसकी बेली ऐसी दिख रही है, देखो फ़र्स्ट डे में ऐसी है। अब लास्ट डिलीवरी डे तक हम इसकी बेली में चेंजेस देखेंगे, इसी तरीके से मैं वीडियो अपलोड करता रहूँगा। तो कुछ चीज़ें जो मैंने पापा को बताई थी, अगर पापा ने ध्यान रखी होगी, क्योंकि मैं नहीं गया था मीटिंग कराने, पापा गए थे इसको लेकर। ए जानी तो कुछ चीज़ें ध्यान रखने की है, जैसे इसे मीटिंग कराने के बाद आधे घंटे तक एटलीस्ट सुसु ना कराएँ थोड़ा। सुसु इसलिए नहीं कराते बोलते क्योंकि जो मीटिंग होती है उसके बाद जो सीमन होता है वो कहीं बाहर ना आ जाए, ब्रीडर्स बोलते हैं। तो वो तो वही मैंने सुना हुआ था उनसे तो उन्होंने मुझे बोला था कि ध्यान रखना। तो बस मैं वही आपको बता रहा हूँ। दूसरा, इसको खाना मीटिंग से पहले मत देना, ये कहीं वॉमिटिंग वगैरह ना कर दे, है ना। तो क्योंकि मीटिंग वेटिंग होती है तो उसकी वजह से थोड़ा मे बी डॉग्स को वॉमिटिंग आ जाती होगी, तो इसलिए खाना नहीं देते मीटिंग कराने से पहले। और एक दो दिन तक थोड़ा नॉर्मल मतलब बिना प्रोटीन वाला खाना, बिना गर्म चीज़ वाला खाना दें। उससे क्या होगा कि बोलते हैं मैंने डॉक्टर्स लोग कि प्रोटीन वाला खाना बेसिकली नहीं देना चाहिए। एक बिल्कुल मेट कराई हुई फीमेल को कुछ दिनों तक। रीज़न्स मैंने पूछे नहीं, वरना मैं आपको बता देता रीज़न क्या है। बस इतना बोलते कि नहीं देना चाहिए। कुछ लोग बोलते कि 10, 11, 20 दिन तक नहीं देना चाहिए, पर ऐसा कुछ नहीं है। मैंने जब अपनी जेनी की मीटिंग कराई थी, जेनी को पापा ने गलती से ना आठवें दिन में चिकन दे दिया था, क्योंकि हम चिकन देते रहते हैं डॉग्स को, तो चिकन दे दिया था तो लाइक कंसीव वो फिर भी हो गई थी। और ऐसा नहीं कि सिर्फ आठवें दिन को दिया था, पापा ने कहा चलो अब दे दिया दे दिया, देखी जाएगी, कौन सा हमें वैसे चाहिए ही चाहिए बच्चे, वो तो हम ऐसे शौक से कर रहे हैं। तो क्या बोलते हैं, छोड़ दिया हमने, फिर हमने रोज़ चिकन देते रहे और फिर भी कंसीव्ड हो गई थी, इसने बच्चे दिए अच्छे खासे। आपने इसकी वीडियो देखी होगी तो दो बार डिलीवरी दे चुकी है जेनी, दोनों बार बहुत अच्छे अच्छे बच्चे हुए इसके। तो चिकन वगैरह मतलब प्रोटीन डाइट ये सब वगैरह दे सकते हैं, पाँच छः से दिन बाद दे दो, कोई इशू नहीं है, ठीक है, पर पहले दो चार दिन मत दो, थोड़ा ध्यान रखो। तो ये कुछ चीज़ें थी। बाकी और चीज़ जैसे इसको हमेशा लीज पर घुमाओ, फ़िलहाल दो चार दिन, हमेशा नहीं, दो चार दिन लीज पर घुमाओ, क्योंकि मेटिंग आने के बाद डॉग को ज़्यादा भगाना भगाना नहीं चाहिए, ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं चढ़ना चाहिए, सीढ़ियों पे मत चढ़ाओ इसको, थ्रू आउट द प्रेगनेंसी सीढ़ियों पे मत चढ़ाओ, सिर्फ अभी नहीं, सीढ़ियों पे तो बिल्कुल चढ़ाना अवॉइड करो, और इसको भगाना नहीं ज़्यादा। मैं बोल रहा था कि इसको लीज पर ही घुमाना दो चार दिन, क्योंकि दो डॉग को ज़्यादा भगाना नहीं चाहिए ना, और सीढ़ी पे अवॉइड करना चढ़ना ज़्यादा। उसके बाद से खुला छोड़ देना, खुला अपने आप जाती है, क्योंकि हमारा तो क्या ना थोड़ी दिक्कत हो जाती है। इसको अगर मैं लीज पे घुमाता रहूँगा ना दो चार दिन, तो ये सूसू पॉटी करने में बहुत दिक्कत करेगी, क्योंकि ये हमेशा खुली रहती है। और ये जेनी की जैसे अभी जेनी खुली है ना, हमेशा खुद खुली रहती है, लीजा घूमती है, चक्कर लगाती है, इधर उधर घूमती है, पॉटी सुसु खुद करती है। तो ये लीज वाली हैबिट के बिल्कुल भी नहीं है, तो इसीलिए दो चार दिन तो थोड़ा आपको मेहनत करनी पड़ेगी। देखो इतने एफर्ट्स तो आपको डालने पड़ेंगे।
बाकी हमने इसकी ट्वेल्थ डे में मीटिंग कराई है और फोर्टीन डे में कराएँगे तो भगवान जाने इस बार कंसीव होगी कि नहीं होगी। चलो अगर नहीं भी होगी तो एक एक्सपीरियंस मिल जाएगा कि लेट मीटिंग कराने का या ये वो करके। क्योंकि ब्रीडर्स को या हम लोगों को किसी को पता नहीं चलता ना कि कब फ़र्स्ट हीट कब आई है, क्योंकि कोई नोटिस नहीं करता है। वो तो मैंने उस दिन नोटिस कर लिया था तो मैं उस दिन से काउंट कर रहा था। <clears throat> तो मैंने उस दिन से काउंट करा, तब जाके आज ट्वेल्थ डे बोल रहा हूँ मैं। अब मुझे क्या पता ये उसी दिन से हीट में आई है या उससे पहले आई है। तो अभी देखो ट्वेल्थ डे में कराई है। अब कुछ लोग एक बार मुझसे कमेंट भी आया था मतलब वीडियो में कि अगर हम इसकी मतलब मीटिंग फोर्टीन या ट्वेल्थ थर्टीन फोर्टीन डे के आसपास कराए तो कैसा रहेगा। तो आज देख लो इसकी हमने ट्वेल्थ डे में करा दी है, अभी फोर्टीन डे में कराएँगे तो एक नया वो हो जाएगा एक्सपीरियंस हमारे लिए, आपके लिए भी, जो लोग जिसके पास डॉग है, पता चल जाएगा कि फीमेल कंसीव होती कि नहीं होती है है ना। बस दो चार दिन घुमाना है इसको लीज पे इस तरीके से, वॉक पे लेके जाना, पॉटी सुसु कराना, बाकी उसके बाद खुला छोड़ दो, क्योंकि हमने तो पिछली बार लीजा को ऐसे ही छोड़ दिया था और इसके बच्चे हुए थे, पापा ने खुद ही छोड़ा था, पापा ने कहा देखी जाएगी, जैनी के टाइम पे पापा ने देखी जाएगी, इसके टाइम पे भी। तो चलो ठीक है, कुछ नया सीखने को मिल जाएगा इसी बहाने। तो this is all about this video. Hope so आपको वीडियो थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेटिव लगी हो, अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो ऐसे ही मैं इसके अपडेट डालता रहूँगा। And see you soon in the next video. Bye bye, take care.